नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे प्रोजेक्शन ऑफ स्ट्रेट लाइन की एक प्रॉब्लम के बारे में। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन ले लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, एक वर्टिकल लाइन है पी क्यू जो कि 40 एम एम लंबाई में दी गई है, वर्टिकल लाइन है, और उसका जो एक एंड है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन में दिया गया है और 10 एम एम फ्रंट में दिया गया है वर्टिकल प्लेन के। तो पहले तो हम यहाँ तक स्टेटमेंट जो है बना लेते हैं। यहाँ पर हम ले लेते हैं दो प्लेन, तो यहाँ पर ये हो गया हमारे पास वर्टिकल प्लेन और ये हो गया हमारे पास हॉरिजॉन्टल प्लेन। अब ये जो लाइन है, ये जो हमने स्टेटमेंट पढ़ी, तो ये लाइन इस तरह से बनेगी। अब यहाँ पर देखिए, ये जो एंड है ये हॉरिजॉन्टल प्लेन में ही है, इसको पी ले लेते हैं, और ये जो है हमारे पास ये क्यू है और इसकी लंबाई कितनी दी गई है 40 एम एम, और वर्टिकल प्लेन से इसका जो एक एंड है वो कितनी दूरी पर है यहाँ तक, ये है 10 एम एम की दूरी, ये हमें दी गई है, सब कुछ स्टेटमेंट के अंदर ही है। तो ये लाइन हमारे पास बन जाएगी। अब एक लाइन है पी आर, एक दूसरी लाइन है जो कि पी आर है और जो 60 एम एम लॉन्ग है, यानी कि पी पॉइंट तो यही हो गया। अब यहीं से वो लाइन बनेगी, 60 एम एम लॉन्ग है, हॉरिजॉन्टल प्लेन के अंदर है और parallel to the vertical plane है, हॉरिजॉन्टल प्लेन के अंदर ही है और इस वर्टिकल प्लेन के पैरेलल है। तो ये जो लाइन है इस तरह से आ जाएगी। अब पी से ये हमारे पास हो गई लाइन आर, ये पी से आर लाइन, इसकी लंबाई हमें दी गई है 60 एम एम, तो ये 60 एम एम लॉन्ग दी गई है, तो ये हमने बना ली। अब हमें क्या करना है, projection of the line draw करने हैं और ज्वाइन करना है क्यू और आर को, क्यू और आर को इसको ज्वाइन कर देना है, यहाँ पर ऐसे इसको ज्वाइन कर देना है, और determine the inclination with the H P, और हॉरिजॉन्टल प्लेन के साथ इसकी जो इंक्लिनेशन है वो कितनी है वो हमें बतानी है। तो देख लीजिए, हमने ये तो हम ड्रा कर लिया है। अब इसका फ्रंट व्यू, टॉप व्यू ये ड्रा करेंगे। अब यहाँ से जब हम इसको सामने से देखेंगे तो यानी कि एक ट्रायंगल की तरह दिख रही है। तो पहले तो हम सिर्फ पी क्यू लाइन के बारे में ही जो है प्रोजेक्शन देखेंगे। पी से क्यू अगर आप देखेंगे तो क्यू जो पॉइंट है आपको यहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर, और जो पी पॉइंट है, अब पी पॉइंट जो है हॉरिजॉन्टल प्लेन में ही है, तो ये रेफरेंस लाइन पर ही आपको मिलेगा। तो ये तो हो जाएगा front view P Q line के लिए। अब यहाँ पर ये क्या आ जाएगा हमारे पास, क्यू डैश आ गया, और ये क्या आ जाएगा हमारे पास, पी डैश आ गया, और इसकी लंबाई कितनी आ जाएगी 40। तो ये तो आ गया फ्रंट व्यू। अगर टॉप व्यू देखें इसी लाइन का तो क्यू के नीचे पी है, यानी कि अब जब देखेंगे तो ये यहाँ पर हमें हॉरिजॉन्टल प्लेन पर ही दिखेगा, यहीं पर दिखेगा, और यहाँ पर हम ऐसे लिख देंगे क्यू और ब्रैकेट में पी, यानी कि टॉप व्यू आ जाएगा। जब इसको हॉरिजॉन्टल प्लेन को 90 डिग्री क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो इस लाइन के बिल्कुल नीचे ये पॉइंट आ जाएगा, और यहाँ से रेफरेंस लाइन से कितना नीचे, 10 एम एम नीचे।
तो ये बिल्कुल बेसिक है, हमें करना है। पहले तो एक एक्स वाई लाइन हम बना लेंगे यहाँ पर, ये एक्स वाई लाइन बना लें। अब यहाँ से कितनी ऊपर है, 40 एम एम की जो लाइन है हमें दी गई है और बिल्कुल ये रेफरेंस लाइन से स्टार्ट होगी। तो यहाँ पर हम 40 एम एम की लाइन बना लेते हैं। अब ये जो पॉइंट है और ये जो पॉइंट है, ये कौन कौन से पॉइंट होंगे, ये है हमारा क्यू डैश और ये जो पॉइंट है ये क्या है, P dash, small P dash. तो ये हमने ले लिया, ये तो हो गया फ्रंट व्यू जो कि हमने देखा। टॉप व्यू क्या होगा, सिर्फ एक पॉइंट होगा। जब ऊपर से देखेंगे सिर्फ एक पॉइंट दिखेगा और कितने एम एम नीचे, 10 एम एम नीचे, क्योंकि वर्टिकल प्लेन से दूरी ये 10 एम एम की है। तो यहाँ पर जब हम 10 एम एम नीचे जो बनाएंगे एक पॉइंट हमें मिल जाएगा, ये इस तरह का पॉइंट मिल जाएगा बस। और यहाँ से आप एक प्रोजेक्शन लाइन बना सकते हैं। और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, अब ऊपर क्यू पॉइंट था तो क्यू जो है आगे रहेगा और ब्रैकेट में डाल देंगे पी, क्यू ब्रैकेट पी, यानी कि पी जो है उसके पीछे छिपा हुआ है। तो इस तरह से इसको बना लेंगे। अब ये तो बन गया सिर्फ पी क्यू लाइन के लिए। अब पी आर के लिए देखते हैं। पी आर को आप यहाँ से देखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो ये जो पी आर है फ्रंट व्यू इसका कहाँ पर पड़ेगा, सीधा रेफरेंस लाइन के ऊपर, यहाँ पर सीधा रेफरेंस लाइन पर आ जाएगा, यानी कि पी डैश तो है ही था यहाँ, यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, स्मॉल are dash. और कितनी लंबाई है, 60 एम एम की लंबाई है। तो यहाँ पर फ्रंट व्यू जो है रेफरेंस लाइन पर ही इसका बनेगा। और अगर टॉप व्यू देखें, टॉप व्यू देखेंगे तो ये तो हॉरिजॉन्टल प्लेन में ही है, यानी कि ये 10 एम एम नीचे जो है इसी तरह की लाइन जो है यहीं पर आपको टॉप व्यू मिल जाएगा, क्योंकि ऊपर से देखेंगे यहीं पर मिलेगा बिल्कुल सीधा। तो यानी कि यहाँ से अगर हम एक लाइन लगाएं सीधी तो ये टॉप व्यू बन जाती है। तो यहाँ पर ये था हमारा जो पी पॉइंट था, यानी कि इसके लिए ये तो पी पॉइंट हो जाएगा। और यहाँ पर ये जो पॉइंट होगा, क्योंकि हम टॉप व्यू की बात कर रहे हैं, ये हो जाएगा हमारे पास आर। और इसकी लंबाई की बात करें वो कितना हो जाएगी, 60 एम एम। तो हमने ये तो टॉप व्यू बना लिया। अब इसकी प्रोजेक्शन को ऊपर ले जाते हैं, यहाँ से भी यहाँ से भी, और ये रेफरेंस लाइन पर ये क्या बनेगा, हमारा फ्रंट व्यू बन जाएगा। तो ये फ्रंट व्यू बन गया। पहले फ्रंट बना लीजिए, टॉप बना लीजिए, कुछ भी बना सकते हैं। पी डैश हो गया और यहाँ पर ये क्या हो गया हमारे पास, ये हो गया आर डैश, आर डैश. तो ये हो गया फ्रंट व्यू इस लाइन का, पी आर लाइन का, और ये हो गया टॉप व्यू। तो फ्रंट जो है रेफरेंस लाइन पर, टॉप जो है हॉरिजॉन्टल प्लेन पर, और कितना 10 एम एम नीचे इस तरह से, क्योंकि ये पूरी लाइन दिखेगी। अब अब हमें क्या करना है, इस पॉइंट को इससे मिला देना है, जैसे क्यू आर को मिलाया था। तो यहाँ पर ये जो पॉइंट है हमें मिला देना है इस तरह से, क्यू डैश आर डैश ये मिलेगा, क्योंकि देखिए ये क्यू डैश पॉइंट बन गया और यहाँ पर आर की ये प्रोजेक्शन I are dash, इनको मिलाना पड़ेगा क्यू डैश से आर डैश, और ये जो है हमारे पास पूरी प्रोजेक्शन बन जाती है। अगर हॉरिजॉन्टल प्लेन से इंक्लिनेशन देखनी है तो इंक्लिनेशन जो है हम यहाँ पर उसको फाइंड आउट कर सकते हैं कि कितना एंगल है। तो इस तरह से हमें दो लाइंस दी गई थी, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, एक एक लाइन का फ्रंट व्यू टॉप व्यू बनाना है, फिर दूसरी लाइन का, तो ऑटोमेटिकली ये क्वेश्चन जो है सॉल्व हो जाएगा।
तो thank you video देखने के लिए और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।